नमस्कार दोस्तों, कल का ये नोटिस मैंने आप सभी को दिखाया था और आपको बताया था कि किस प्रकार जो बीएड किए हुए छात्र हैं उन्होंने केस किया कि उन्हें वन टू फाइव में फॉर्म भरने दिया गया है तो उन्हें एग्ज़ाम भी देने दिया जाए, क्योंकि जेएसएससी ने उनका आवेदन रद्द कर दिया था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद बीएड वन टू फाइव के लिए एलिजिबल नहीं है। लेकिन इन्होंने हाई कोर्ट में एन केन प्रकारेन दिमाग लड़ा के ये लोग एग्ज़ाम में बैठना चाह रहे हैं दोस्तों, और हाई कोर्ट ने ऑर्डर भी दिया है कि इन लोगों का एग्ज़ाम लिया जाए, अलग से डेट निकाला जाए और इन लोगों को को छः महीना का ब्रिज कोर्स करने हेतु टाइम भी मिलेगा, ये लिखा है, जबकि ब्रिज कोर्स अब कहीं नहीं होता है और अदालत को और हाई कोर्ट को गुमराह किया जा रहा है दोस्तों। और इसके लिए काफ़ी छात्र परेशान हैं, खासकर DELED वाले काफ़ी परेशान हैं कि आ, हम लोगों की नियुक्ति ये लोग खा जाएंगे, ये हो जाएंगे, वो हो जाएंगे। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि आखिर इसका क्या तोड़ है और आगे क्या करना चाहिए आपको। मैं आपको बता दूं, एग्ज़ाम में भले ही बीएड वाले बढ़ जाएंगे, लेकिन ये फिर भी एलिजिबल नहीं होंगे यदि आप ये काम करोगे। देखो नीचे लिखा हुआ है कि हाईकोर्ट का जो निर्णय है इसमें इफेक्टिव रहेगा। देखिए, संबंधित अभ्यर्थी की परीक्षा संबंध सूचना आयोग की वेबसाइट पर दी जाएगी। उक्त संबंधित अभ्यर्थियों का परीक्षा फल याचिका संख्या इतना बनाम राज्य सरकार एवं अन्य के पारित आदेश से प्रभावित होंगे। ठीक है, यानी इन लोगों का जो रिजल्ट है वो प्रभावित होगा। तो आप लोगों को क्या करना है, जितने भी DELED अभ्यर्थी हैं आपस में बात करना है और आईए फाइल करना है। इन लोगों की नेक्स्ट हियरिंग 9 जुलाई को है और 9 जुलाई से पहले आपको आईए फाइल कर देना है और आपको बताना है कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आप लोग एक बार देख लीजिए, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है और हाई कोर्ट हाई कोर्ट को गुमराह किया गया है और झूठ बोला गया है, जिसके कारण इन्हें एग्ज़ाम में बैठने मिल रहा है। भले ही ये एग्ज़ाम में बैठ जाएंगे लेकिन फिर भी ये एलिजिबल नहीं कहलाएंगे। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों, बिहार का जो टीचर बहाली था उसमें भी बीएड वाले वन टू फाइव के एग्ज़ाम में बैठे थे, लेकिन अंततः उन लोगों की नियुक्ति नहीं हुई। तो आप लोग ध्यान दें, आप लोग जितने भी DELED अभ्यर्थी हैं इस वीडियो को अधिक से अधिक DELED अभ्यर्थी तक पहुंचाएं, नहीं तो आप लोगों का जो तीन हज़ार सीट है वो ये बीएड वाले खा जाएंगे। और आप लोगों के सीट में अगर एक भी सीट खाते हैं तो भी आप लोगों के साथ अन्याय होगा। ऐसा नहीं कि तीन हज़ार ही पास हो जाएंगे, लेकिन एक भी सीट ये लोग खा जाते हैं तो आपके साथ अन्याय होगा दोस्तों, आपको लड़ना होगा। झारखंड में बिना लड़े कुछ नहीं मिलता है। इन लोगों के लिए अलग से डेट निकाला जाएगा दोस्तों एग्जाम एग्जाम के लिए, समझे दोस्तों, इसलिए बोल दे रहे हैं। देखिए ध्यान दीजिए आप लोग, संबंधित अभ्यर्थियों की अभ्यर्थता पुनर्बहाल करतु हेतु परीक्षा हेतु अवसर प्रदान हेतु निर्णय लिया गया है। ऐसे ऐसे तीन हज़ार स्टूडेंट है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। और क्या आप कहना चाहते हैं कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद।